हमने रीजनिंग सेक्शन में DIRECTION का टाइप बाय टाइप हमने सारे क्वेश्चन कर लिए। ये हमारा लास्ट टाइप का है जिसमें किसी एक व्यक्ति का किसी एक स्थान से निकलकर दूसरे स्थान में पहुंचने के लिए कुछ कंडीशन दी होती हैं और हमें लास्ट में यह निकालना रहता है कि वह किस दिशा से निकला था। तो इस टाइप के क्वेश्चन को हम लोग कन्वेंशनली और ट्रिक दोनों तरह से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। वन बाय वन देखते हैं हम लोग इनको, इस टाइप के क्वेश्चन को हम लोग कैसे कर सकते हैं। आप मेरे साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए, आप इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने में एबल हो जाएंगे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन वन का सॉल्यूशन। इस क्वेश्चन वन में दिया गया है कि राम घर से निकलकर छः किलोमीटर चला, फिर वो अपने बाएं मुड़कर कुछ कुछ दूर चलता है। मीन्स इसमें राम घर से निकल रहा है ये तो दिया है, मगर घर से किस दिशा से निकला यह दिशा हमें नहीं दिया गया है। तो सबसे पहले हम लोग कन्वेंशनली इस मेथड इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। इससे पहले हम लोग DIRECTION बना लें और इसमें दिया गया ये उत्तर होगा, ये दक्षिण होगा और ये पूर्व और पश्चिम। क्वेश्चन में दिया गया है कि राम घर से निकलकर छः किलोमीटर चला। अभी हमें ये नहीं पता कि वह किस दिशा से निकला है। सपोज करें सपोज करें कि वह उत्तर दिशा से ही निकल के आगे चल रहा होगा और छः किलोमीटर चला। सपोज उत्तर दिशा की ओर आगे बढ़ा होगा वो और छः किलोमीटर चला होगा, फिर वो अपने बाएं मुड़कर, अब पहले ही सेक्शन में हमने देखा था इस तरह से डायग्राम बना के, अगर अपर साइड चल रहा है तो बायां इधर होगा और दायां इस ओर होगा। तो कुछ दूर चलने के बाद वह अपने बाएं मुड़कर कुछ दूर चलता है, मीन्स बायां मतलब इधर मुड़ेगा और कुछ दूर चलता है। इसमें डिस्टेंस कितना चल रहा है वो दिया नहीं गया है, कुछ दूर चलता है। फिर वो अपने बाएं मुड़कर, अब इस DIRECTION में अगर वो चल रहा होगा तो देखिए बायां इधर होगा और दायां इधर होगा, इधर बायां होगा और इधर दायां होगा, मीन्स वो फिर से बायां मुड़ रहा है। बायां मुड़कर ये चार किलोमीटर चलता है, ये चार किलोमीटर चलता है। फिर वह चार किलोमीटर चलने के बाद वह अपने दाईं ओर मुड़ जाता है। अब इस DIRECTION में अगर वो चल रहा होगा तो इधर बायां और इधर क्या होगा, दायां होगा। तो फिर वो चार किलोमीटर चलने के बाद इधर चल रहा है, दाएं मुड़कर इस दिशा में चलने लगा है। यदि वो पूर्व दिशा में जा रहा है, अब क्वेश्चन में दिया गया है कि यदि वह फाइनली किस दिशा में जा रहा होगा, वह पूर्व दिशा में जा रहा होगा। मगर हम देख रहे हैं कि अगर जीरो पॉइंट से अगर वो स्टार्टिंग उत्तर दिशा की ओर चलना स्टार्ट करता है तो फाइनली वो किस दिशा की ओर चल रहा है, पश्चिम दिशा की ओर। मीन्स वो पश्चिम दिशा की ओर चल रहा है, मगर क्वेश्चन में दिया क्या गया है कि वो पूर्व दिशा की ओर जा रहा है।
मीन्स अगर इस पूर्व दिशा की ओर, इस दिशा को पूर्व बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इस दिशा को 180 डिग्री इधर लाना पड़ेगा। मीन्स वह चला किधर है, अभी जा रहा है वो पश्चिम दिशा की ओर, चलो पश्चिम दिशा की ओर रहा है, मगर एक्चुअल में उसे किस दिशा की ओर जाना था, पूर्व दिशा की ओर जाना था। तो अगर इसे हम लोग रोटेट करके पूर्व दिशा की ओर ले आए तो ऑब्वियस है उसके फाइनल पॉइंट को, फाइनल पॉइंट को हम लोग 180 डिग्री रोटेट कर रहे हैं पश्चिम से पूर्व की ओर लाने के लिए, तो उसके स्टार्टिंग पॉइंट को भी हम लोग रोटेट करना पड़ेगा। और हमने स्टार्टिंग पॉइंट किधर से लिया था, उत्तर दिशा की ओर, तो एक्चुअल में वो किधर जा रहा होगा, दक्षिण दिशा की ओर, मीन्स निकला होगा। तो इस तरह से अगर कन्वेंशनली बनाने की कोशिश करें तो आंसर क्या आएगा हमारा, दक्षिण दिशा। पूछा गया है कि वो किस दिशा से निकला था, फाइनली अगर वो पूर्व दिशा की ओर जा रहा है तो निकला किधर से होगा, दक्षिण दिशा की ओर। तो कुछ इस तरह से इसको सॉल्व कर सकते हैं। अगर ट्रिक की बात करें तो इसमें जो जो दिया गया है कि वो पहले बाएं मुड़ा या दाएं मुड़ा, उसको लेते जाते हैं। जैसे कि क्वेश्चन में दिया गया था पहले क्या मुड़ा है, वो बाएं मुड़ा मीन्स लेफ्ट साइड मुड़ा, फिर कुछ देर चलने के बाद वो फिर अपने बाएं मुड़ता है, फिर अपन लेफ्ट साइड ले लेंगे। कुछ दूर जाने के बाद फिर वह किधर मुड़ता है, दाएं मुड़ता है, मतलब राइट हैंड साइड में मुड़ता है और वो पूर्व दिशा में जाने लगता है। तो देखिए एक लेफ्ट से एक राइट कट जाएगा और बचा क्या हमारे पास, लेफ्ट। ये एक ट्रिक है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का। बचा क्या, लेफ्ट, तो लेफ्ट का अपोजिट क्या कर लेंगे हम लोग, राइट, और आएगा उसको 90 डिग्री हम लोग क्या कर लेंगे, राइट दिशा में रोटेट कर लेंगे। मीन्स एक्चुअल में आप देखें तो आखिर में वो किस दिशा की ओर जा रहा था, वो पूर्व दिशा की ओर जा रहा था। ये हमारा उत्तर, ये दक्षिण, ये पश्चिम और ये दक्षिण। तो जा किधर रहा था, पूर्व दिशा की ओर, और हमें रोटेट क्या करना है, 90 डिग्री राइट साइड डायरेक्शन में रोटेट करना है। तो यहाँ से 90 डिग्री हम लोग 90 डिग्री राइट दिशा में क्लॉकवाइज दिशा में रोटेट करेंगे तो किधर आ जाएगा, दक्षिण दिशा की ओर आ जाएगा। इस तरह से राम घर से किस दिशा से निकला था, दक्षिण दिशा की ओर से निकला था। जो भी डायरेक्शन दिया गया है उसको हम लोग ले लेंगे और अपोजिट को काट लेंगे, जैसे एक लेफ्ट से एक राइट और बचा क्या, एक लेफ्ट, तो उसका अपोजिट राइट लेंगे और राइट मतलब क्लॉकवाइज दिशा में ही 90 डिग्री उसको लास्ट डायरेक्शन से रोटेट कर देंगे। इस तरह से हम लोग इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आइए देखते हैं दूसरे क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। दूसरा क्वेश्चन, मोहन घर जाने के लिए स्कूल से निकलकर 50 मीटर चला। सपोज अगर इसी को अब अगर ट्रिक से अब बनाने की कोशिश करें, ट्रिक से अगर बनाने की कोशिश करें तो मोहन घर से घर जाने के लिए स्कूल से निकलकर 50 मीटर चला, फिर वो अपने बाईं ओर मुड़ा। बाईं ओर मुड़ा मीन्स लेफ्ट साइड मुड़ रहा है वो।
जो जो दिया गया हमको उसको नोट कर लेंगे। बाईं ओर मुड़ा, फिर 30 मीटर चलने के बाद वह दाईं ओर मुड़कर 20 मीटर चला, फिर वह अपने दाईं ओर मुड़कर कुछ दूर चलता है, फिर वह अपने बाईं ओर बाईं ओर मुड़कर 40 मीटर चलने के बाद दाईं ओर मुड़कर पश्चिम दिशा में जा रहा है। तो सबसे पहले दिया गया लेफ्ट साइड मुड़ता है, फिर वह अपने राइट साइड मुड़ता है, फिर वो अपने राइट साइड मुड़ता है, फिर लेफ्ट साइड और फिर राइट साइड। इस तरह से हमें DIRECTION दिया गया है कि मोहन घर जाने के लिए स्कूल से निकल रहा है। अब देखें तो एक लेफ्ट से एक राइट कटेगा, एक राइट से एक लेफ्ट कटेगा, बचा क्या हमारे पास, राइट DIRECTION. तो राइट DIRECTION का हम लोग अपोजिट क्या कर लेते हैं, लेफ्ट DIRECTION. और लेफ्ट DIRECTION में ही इसको हम लोग लेफ्ट मीन्स एंटी क्लॉकवाइज कितने डिग्री रोटेट कर देंगे, 90 डिग्री रोटेट कर देंगे। तो इससे पहले हम लोग दिशा अगर बना लें तो देखें इस तरह से है हमारा उत्तर होगा, ये दक्षिण, ये पूर्व होगा और ये पश्चिम। और क्वेश्चन में दिया गया है कि वह स्कूल जान स्कूल से लास्ट में किस दिशा में चल रहा है, पश्चिम दिशा में जा रहा है। घर जाने के लिए स्कूल से निकला और वह लास्ट में किस दिशा की ओर चल रहा है, मीन्स एक्चुअल में वो पश्चिम दिशा की ओर लास्ट में चल रहा है। और हम हमको क्या करना है, एंटी क्लॉकवाइज 90 डिग्री इसको रोटेट करना है। तो ये क्लॉकवाइज हुआ और ये क्या हुआ, anti clockwise. Anti clockwise अगर 90 डिग्री अगर रोटेट करें तो एक्चुअल में वह किस दिशा से निकला था, दक्षिण दिशा से निकला था। तो आंसर क्या होगा हमारा, दक्षिण दिशा। इस तरह से इस टाइप के क्वेश्चन को हम लोग ट्रिक के थ्रू सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपने यह क्वेश्चन यह अगर शुरू से लेकर लास्ट तक मेरे साथ बने होंगे तो ये इस टाइप के क्वेश्चन आपसे बनने लगेंगे। तो हमने इस टाइप के क्वेश्चन को भी देखा, वन बाय वन सारे टाइप्स के क्वेश्चन हमने DIRECTION में देखे। यह क्वेश्चन आयोग द्वारा पूछा गया था, यह क्वेश्चन आयोग द्वारा रिसेंटली पूछा गया था, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को यहाँ पे लिया है। तो देखिए इसको बनाने की कोशिश करते हैं। इससे पहले हम लोग DIRECTION अगर बना लें तो हमें इजी होगा इसको सॉल्व करने में। ये हमारा उत्तर, ये दक्षिण, ये पूर्व और ये पश्चिम। CGPSC आयोग द्वारा यह पूछा गया है। चार मित्र F1, F2, F3 और F4 एक कैरम बोर्ड पर खेल रहे थे। चार मित्र हैं, चार मित्र हैं F1, F2, F3 और F4। F4 का चेहरा उत्तर की ओर है। देखिए F4 का चेहरा उत्तर की ओर है, मीन्स ऑब्वियस है वो किधर बैठा होगा, दक्षिण दिशा में बैठा होगा, तभी उसका चेहरा किधर होगा, उत्तर की ओर होगा। तथा F1 का चेहरा पश्चिम की ओर है, F1 का चेहरा पश्चिम की ओर है, मीन्स ऑब्वियस है वो पूर्व की ओर बैठा होगा, तभी पश्चिम की ओर देखेगा। और ये हमारा कैरम बोर्ड रखा होगा यहाँ पे।
ये अगर कैरम बोर्ड है तो एफ फोर उत्तर की ओर देख रहा है मीन्स दक्षिण में बैठा होगा, एफ वन पश्चिम की ओर देख रहा है मीन्स ऑब्वियस है पूर्व की दिशा में ही वो बैठा होगा। इस तरह से आगे बोला गया है कि एफ वन एवं एफ टू सहयोगी हैं। एफ वन और एफ टू क्या हैं, सहयोगी हैं, मीन्स एफ वन इधर है तो एफ टू इधर ही बैठा होगा और एफ थ्री एक ही बचा चार में, तो एफ थ्री कहाँ बैठा है, उत्तर दिशा में। एफ थ्री बैठा उत्तर दिशा में, मीन्स वो देख किधर होगा, दक्षिण दिशा की ओर। और क्वेश्चन में पूछा गया है तो किसका चेहरा दक्षिण की ओर है, तो ऑब्वियस है हमने दे, हम देख रहे हैं कि एफ थ्री का ही चेहरा, एफ थ्री का ही चेहरा किस डायरेक्शन में है, दक्षिण दिशा की ओर है, क्योंकि वह उत्तर में बैठा है तो वह दक्षिण की ओर ही देख रहा होगा। तो इस तरह हमने रीजनिंग सेक्शन में डायरेक्शन का क्वेश्चन, दिशा ज्ञान का क्वेश्चन, वन बाय वन सारे टाइप्स के क्वेश्चन हमने देखे। अगर आप मेरे साथ शुरू से लेकर अंत तक बने होंगे तो आपसे इस टॉप इस टॉपिक के सारे क्वेश्चन संभवतः बनने लगे होंगे। तो अगर यह चैनल में आप पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे इसी तरह के अपडेट आपको सबसे पहले मिलते रहें। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने स्टडी सर्कल में शेयर कीजिए और मेरे साथ इसी तरह बने रहिए। Thank you.